हेलो दोस्तों, welcome करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों, जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं TYPES OF BEAM SECTIONS के बारे में। ये आरसीसी की हमारी दूसरी वीडियो है। तो इस वीडियो में हम TYPES OF BEAM SECTIONS के बारे में डिस्कस करेंगे और singly reinforced, doubly reinforced beam जो है उसके बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे, जो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे पास इंपॉर्टेंट बनता है। और हम टी बीम्स के बारे में भी थोड़ा डिस्कस करेंगे जो ऑब्जेक्टिव टाइप के हिसाब से हमें जो है इंपॉर्टेंट लगता है। लेकिन अगर आपको डिज़ाइन स्टेप्स के बारे में देखना है तो वो तो हमारे लिए ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। मैं इसके बाद ये जो मैं पहले आरसीसी कंप्लीट करवाऊंगा ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, उसके बाद मैं जो है IS code के लिए दस वीडियो, पाँच या दस वीडियोस बनाऊंगा जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव जो है पूरा क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर TYPES OF BEAM SECTIONS के बारे में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हमारे हमारे पास जो बीम सेक्शन दिया है, ये हम मैंने यहाँ पर बीम सेक्शन एक दिखाया हुआ है। तो हमारे पास जो स्ट्रेन डायग्राम है, स्ट्रेन डायग्राम आपको आपने देखी होगी, स्ट्रेन डायग्राम हमारे पास ऐसे बनती है। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये अगर हमारे पास एक बीम सेक्शन है, ये हमारे पास बीम सेक्शन है, इसकी स्ट्रेन डायग्राम ऐसे बनती है, ये तो आपको पता ही है। लेकिन अब क्या है, यहाँ पर ये जो होती है इसे हम न्यूट्रल एक्सीज कहते हैं। जहाँ पर ये स्ट्रेन जो है इस साइड से इस साइड जा रही है, तो यहाँ पर ये जो होती है इसे हम न्यूट्रल एक्सीज कहते हैं। तो न्यूट्रल एक्सीज के ऊपर आपको पता ही है कि बीम जो है कंप्रेशन में होती है और न्यूट्रल एक्सीज के नीचे जो है वो टेंशन में होती है। तो न्यूट्रल एक्सीज निकालने का फार्मूला भी मैंने आपको बताया हुआ है। तो हम क्या करते थे, 0.36 F C K B X U is equal to 0.87 F Y A S T हम करते थे। तो यहाँ पर हम एक्स यू की वैल्यू निकालते थे, X U is equal to 0.87 F Y A S T upon 0.36 F C K B. तो इन को मैंने यहाँ पर डिवाइड किया तो हमारे पास एक्स यू निकल के आ जाता है। और एक्स you limiting जो है, limiting depth of neutral axis, ये भी मैंने आपको बताया हुआ है। एफ ई टू फिफ्टी के लिए जो है इसकी वैल्यू 0.53 डी है एक्स you limiting की, और 415 के लिए हमारे पास 0.48 डी है एक्स you limiting, and जो हमारे पास 500 F E F Y is equal to 500 जो है हमारे पास स्टील है, उसके लिए एक्स you limiting या एक्स you max की वैल्यू जो होती है वो 0.46 डी के इक्वल होती है। तो ये वैल्यूज आपको ऑलरेडी मैंने पिछली वीडियो में याद करवा के रखी है। तो यहाँ पर आपको क्या देखना है, अब आपको ये देखना है कि आपको पहले एक्स you निकालना है, फिर एक्स you limiting मतलब कि maximum depth of neutral axis निकालना है। तो उसके बेसिस पे आप देखेंगे कि सेक्शन हमारा बैलेंस्ड सेक्शन है, अंडर रीइंफोर्स्ड सेक्शन है कि ओवर रीइंफोर्स्ड सेक्शन है। एक तो आप इससे फार्मूला फार्मूले से डेप्थ ऑफ़ न्यूट्रल एक्सिस निकालोगे, ये जो depth of neutral axis X U यहाँ पर है, एक तो इस फार्मूले से निकालोगे और एक्स यू लिमिटिंग जो है maximum depth of neutral axis, तो ये आप इन तीन फार्मूले से निकालोगे। ये आपको दिया होगा कि आपको कौन सा स्टील यूज करना है, F E two fifty, F E four one five या F E five hundred use करना है, तो यह तो आपको पता ही होगा। अब आपको ये देखना है ऑब्जेक्टिव क्या पूछा जाता है। ऑब्जेक्टिव ये, तो अब जब हमने देखा कि एक्स यू जो है एक्स यू लिमिटिंग के इक्वल हो गया तो उसे हम बैलेंस्ड सेक्शन कहते हैं। तो बैलेंस्ड सेक्शन में क्या होता है, बैलेंस्ड सेक्शन में क्या होता है, हमारे पास जो ऊपर जो है कंक्रीट होता है और नीचे जो है स्टील होता है, तो स्टील और कंक्रीट जो है एक साथ फेल होते हैं, तो उसे हम बैलेंस्ड सेक्शन कहते हैं। मतलब कि यहाँ पर जो है कंप्रेसिव कंप्रेशन इन कंक्रीट जो है वो मैक्सिमम कंप्रेशन से ज़्यादा हो जाएगा और compression in tension in steel जो है वो मैक्सिमम टेंशन इन स्टील से ज़्यादा हो जाएगा एक साथ। मतलब कि एक साथ दोनों फेल करेंगे, स्टील भी वहाँ पर ही फेल करेगा, एक ही टाइम फेल करेगा और कंक्रीट भी एक ही टाइम फेल करेगा, तो उसे हम बैलेंस्ड सेक्शन कहते हैं। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है under reinforced section. Under reinforced section का क्या होता है, अंडर रीइंफोर्स्ड सेक्शन के लिए हमारे पास एक्स यू जो है less than X U limiting होता है। मतलब कि एक्स यू जो है, जो हमने इस फार्मूले से एक्स यू निकाला हुआ है और यहाँ पर एक्स यू लिमिटिंग ये फार्मूले लगाकर हमने एक्स यू लिमिटिंग निकाला हुआ है, मतलब कि एक्स यू लिमिटिंग जो है वो कम है एक्स यू से। एक्स यू जो हमारा निकल रहा है वो ज़्यादा है एक्स यू लिमिटिंग से, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं उसको, depth, actual depth of neutral axis will be greater than limiting depth of neutral axis, तो उसे हम अंडर रीइंफोर्स्ड सेक्शन कहते हैं। तो अंडर रीइंफोर्स्ड सेक्शन में क्या होता है, अंडर रीइंफोर्स्ड मतलब कि रीइंफोर्समेंट कम है, मतलब कि अगर रीइंफोर्समेंट कम है तो पहले रीइंफोर्समेंट ही फेल होगा, पहले स्टील ही फेल होगा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, अगर अंडर रीइंफोर्स्ड है तो अंडर रीइंफोर्स्ड में मतलब कि स्टील थोड़ा कम होगा, तो स्टील कम है तो स्टील ही पहले फेल हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। मतलब कि कंक्रीट में जो कंप्रेशन आ रहा है वो मैक्सिमम कंप्रेशन से कम होगा और टेंशन जो है स्टील में जो टेंशन आ रहा है वो मैक्सिमम टेंशन से ज़्यादा होगा। मतलब कि मैक्सिमम परमिसिबल टेंशन जो है स्टील में उससे ज़्यादा हो जाएगा tension in steel. This type of section can be achieved by providing the limited amount of steel reinforcement. मतलब कि अगर हम limited amount of steel reinforcement लगाएँगे, कम स्टील रीइंफोर्समेंट लगाएँगे, तो उसी वक्त ये होता है। तो स्टील will fail first, मतलब कि ये मैंने पहले भी बताया अंडर रीइंफोर्स्ड सेक्शन है तो स्टील पहले फेल कर जाएगा, तो इसे हम क्या कहते हैं, डक्टाइल फेलियर कहते हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है कि स्टील जब अंडर रीइंफोर्स सेक्शन होता है, उस वक्त डक्टाइल फेलियर होता है। डक्टाइल फेलियर क्या होता है? डक्टाइल फेलियर इसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर जो स्टील है, स्टील जो है, स्टील आपको पता ही है डक्टाइल मटेरियल होता है। मतलब कि स्टील पहले डक्टाइल डक्टाइल है तो पहले खी, खींचा जाएगा। डक्टाइल है तो पहले खींचा जाएगा। इसीलिए जो डक्टाइल मटेरियल की वजह से फेलियर हो रहा है तो इसे हम डक्टाइल फेलियर कहते हैं। स्टील डक्टाइल मटेरियल होता है, इसी हम, इसीलिए हम इसे डक्टाइल फेलियर कहते हैं। We get alarm before the failure तो फेलियर से पहले हम अलार्म, हमको अलार्म आ जाता है मतलब कि हमें पहले ही पता चल जाता है कि फेलियर होने वाला है। पहले ही क्रैक्स पड़ जाते हैं हमारे पास, जो भी हमारे पास बीम होते हैं उन पर क्रैक्स पड़ जाते हैं। तो नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास ओवर रीइंफोर्स्ड सेक्शन क्या होता है। तो ओवर रीइंफोर्स्ड सेक्शन क्या होता है? एक्स यू अगर हमारे पास greater than X U max या एक्स you limiting से हो गया तो उसे हम क्या कहते हैं? ओवर रीइंफोर्स्ड सेक्शन। मतलब कि रीइंफोर्समेंट हमने ज़्यादा प्रोवाइड किया है, तो ज़्यादा रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड किया है तो मतलब कि रीइंफोर्समेंट की वजह से जो है हमारा सेक्शन जो है वो रीइंफोर्समेंट की वजह से फेल नहीं होगा, क्योंकि रीइंफोर्समेंट हमने ज़्यादा डाला हुआ है। तो मतलब क्या होगा कि अब जो हमारा सेक्शन है वो किस वजह से फेल होगा? वो कंक्रीट की वजह से फेल होगा। तो यहाँ पर आपको याद रखना है, पहले ही ओवर रीइंफोर्स सेक्शन के लिए एक्स यू जो है वो greater than X U limiting होगा, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। Excessive amount of steel reinforcement is provided, मतलब कि हम ज़्यादा रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। कंक्रीट will fail first, मतलब कि कंक्रीट में ज़्यादा स्ट्रेस डेवलप होंगे तो कंक्रीट पहले फेल हो जाएगा, इसीलिए इसको ब्रिटल फेलियर कहते हैं। तो कंक्रीट जो होता है हमारे पास वो ब्रिटल मटेरियल होता है, मतलब कि वो एक साथ जो है ब्रेक कर जाता है, तो इसीलिए इसको ब्रिटल फेलियर कहते हैं। तो ब्रिटल फेलियर जो है इसमें नो अलार्म होता है, मतलब कि कंक्रीट जो है वो एक साथ फेल कर जाता है, तो हमें अलार्म नहीं मिलता है, मतलब कि हमें यह भी पता नहीं चलता है कि स्ट्रक्चर फेल होने वाला है, स्ट्रक्चर एक साथ कोलैप्स कर जाता है, तो इसमें हमें अलार्म भी नहीं मिलता है, मतलब कि हमें पहले ही पता नहीं चलता है कि हमारा स्ट्रक्चर फेल हो रहा है। तो आपको क्या चीज़ याद रखना है, आपको याद अब क्या क्या रखना है, आपको ये याद रखना है बैलेंस सेक्शन के लिए X U X U limiting या एक्स you max के बराबर होता है, और अंडर रीइंफोर्स के केस में हमारे पास एक्स यू जो है वो less than X U limiting होता है, और जो ओवर रीइंफोर्स्ड सेक्शन है हमारे पास तो उस वक्त जो है एक्स यू जो है greater than X U max या एक्स you limiting से ज़्यादा होता है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आ जाते हैं यहाँ पर अंडर रीइंफोर्स्ड सेक्शन के केस में आपको ये याद रखना है, बैलेंस्ड सेक्शन के केस में ये याद रखना है कि स्टील और कंक्रीट जो है एक साथ फेल हो जाएँगे। अंडर रीइंफोर्स्ड सेक्शन के लिए आपको क्या याद रखना है, अंडर रीइंफोर्स्ड मतलब कि रीइंफोर्समेंट कम, रीइंफोर्समेंट की वजह से ही फेल होगा। तो मतलब कि अंडर रीइंफोर्स सेक्शन सेक्शन वो सेक्शन होता है जिसमें रीइंफोर्समेंट हम कम डालते हैं, तो इसी वजह से जो है स्टील पहले फेल हो जाता है अंडर रीइंफोर्स सेक्शन में। तो अंडर रीइंफोर्स सेक्शन में स्टील पहले फेल हो जाता है, तो स्टील हमारे पास जो है डक्टाइल मटेरियल होता है, इसीलिए इसको डक्टाइल फेलियर कहते हैं। और अंडर रीइंफोर्स सेक्शन के केस में हमारे पास अलार्म भी आ जाता है। अलार्म मतलब कि हमें पहले ही पता चल जाता है कि स्ट्रक्चर फेल होने वाला है, तो हम पहले ही उस स्ट्रक्चर से बाहर निकल जाते हैं, तो हम बच जाते हैं। तो यह चीज़ आपको याद रखना है कि अंडर रीइंफोर्स सेक्शन में अलार्म हमें मिल जाता है। और ओवर रीइंफोर्स सेक्शन जो होता है, ओवर रीइंफोर्स सेक्शन के केस में X U greater than X U max के इक्वल होता है, तो यहाँ पर जो है कंक्रीट फेल हो जाता है। ओवर रीइंफोर्स्ड है मतलब कि रीइंफोर्समेंट हमने अच्छी मिकदार में डाला हुआ है, तो इसीलिए जो है कंक्रीट फेल कर जाएगा। तो कंक्रीट हमारे पास जो है ब्रिटल मटीरियल मटीरियल होता है जो ब्रेक कर जाता है अचानक से, तो इसीलिए जो है इसको ब्रिटल फेलियर कहते हैं। और यहाँ पर हमें अलार्म नहीं मिल जाता है, मतलब कि हमें पहले ही पता नहीं चल जाता है कि हमारा स्ट्रक्चर फेल होने वाला है, मतलब कि हम जो है जो भी बिल्डिंग होती है वो जो है अचानक से कोलैप्स हो जाती है, एक साथ कोलैप्स हो जाती है, तो उसे हम ओवर रीइंफोर्स्ड सेक्शन कहते हैं। तो यह होती है हमारे पास TYPES OF BEAM SECTIONS। अब आ जाते हैं।